स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को CLASS 12th की हिंदी से जो BARAHMASA आपका काव्य खंड का एक भाग है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करवाने वाला हूं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है आप आके मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो class twelve E S P new group search मार के आप हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। और वेबसाइट पे आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। W W W dot Eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है, तो आप वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, अगहन मास की विशेषताएं बताते हुए नागमती की व्यथा कथा का चित्रण अपने शब्दों में कीजिए। यानी कि अगहन मास में क्या होता है, तो देखिए अगहन के महीने में दिन छोटे हो जाते हैं, रातें बड़ी हो जाती हैं और इस महीने में मौसम ठंडा हो जाता है। और देखो जब नागमती के पति उसके साथ नहीं है तो उसको वैसे भी बहुत अकेला फील हो रहा है, ठीक है। और मतलब उनको दिन भी रात की तरह लगने लगे हैं। ठंड के मारे नागमती कांपती है, वह अपने पति को बहुत याद करती है और ये जो बिछड़न है वो उसको सहन नहीं कर पाती और ठंड से परेशान होती रहती है और सर्दी के कपड़े भी नहीं बनवाती क्योंकि उसके पति उससे बहुत दूर है, वो बहुत ज्यादा दुखी है। फिर अगला प्रश्न है, माघ महीने में विरहिणी को क्या अनुभूति होती है। अब माघ का महीना जब आता है उसमें क्या होता है, तो माघ के महीने में बहुत भयंकर सर्दी पड़ती है जिसके कारण नागमती को बहुत तकलीफ होती है। अपने पति के वियोग में यानी कि बिछड़ने से उसके मतलब दिन नहीं कट रहे, माघ की वर्षा की तरह उसकी आंखों से लगातार आंसू बहते हैं। इन आंसुओं से उसके सारे कपड़े भी भीग गए हैं, ऐसी अतिशयोक्ति बताई जा रही है। और उसे बाण की तरह चुभने लगे हैं। माघ के महीने में तेज बारिश और तेज हवा से नागमती को और ज्यादा कष्ट हो रहा है और अपने प्रियतम यानी कि अपने प्रिय से दूर होकर उसका जीवन रसहीन हो गया है, उसके जीवन में कोई रस ही नहीं बचा है। तो ये है। फिर अगला प्रश्न है, जियत खाई मोह नहीं छाड़ा, ये पंक्ति के संदर्भ में नायिका की जो विरह दशा है यानी कि किस तरीके से नागमती के इसमें क्या बताया गया है वो बताना है। तो अपने पति से दूर होकर नागमती बहुत कमजोर हो गई है, प्रतिदिन और दुर्बल होती जा रही है। पूस के महीने की ठंड तो उसके प्राण ही निकाल रहे हैं क्योंकि प्रियतम उसके पास ही नहीं है भाई। उसे लगता है कि पति वियोग का यह विरह रूपी बाज उसके चारों ओर ऐसे चक्कर लगा रहा है जैसे कि वह पक्षिणी को खाने के लिए चक्कर लगाता है, ठीक है। यानी कि ये जो मतलब इतनी बिछड़न है, बहुत ज्यादा तकलीफ में है, वह विरह अब उसे जीने नहीं देगा और अपने पति के वियोग में उसके प्राण निकल रहे हैं, ये ऐसा बताया जा रहा है यहाँ पे। फिर है विरहिणी नागमती अपनी व्यथा का संदेश परदेशी पति के पास कैसे पहुंचाना चाहती है, तो किस तरीके से वो अपना संदेश पहुंचाना चाहती है। तो विरहिणी जो नागमती है, ठीक है, वो अपने पति जिनका नाम रत्नसेन है जो कि परदेश गए हुए हैं, उसके वियोग में बहुत ज़्यादा वो जलती जा रही है। ठंड के मौसम में उनके हृदय में विरह अग्नि जल रही है अलग होने की। वह अपनी दशा का वर्णन करके पति के पास संदेश पहुंचाना चाहती है। इस काम के लिए वो भौरे और कोए मतलब जो मतलब कोए होते हैं उनका सहयोग लेना चाहती है। वह उन्हीं के माध्यम से अपनी बात को पहुंचाना चाहती है, संदेश को। फिर है फाल्गुन मास में विरहिणी नायिका की वेदना अनुभूति का वर्णन कीजिए। तो फाल्गुन के महीने में क्या होता है भाई, हवा में ठंड बनी रहती है, ठंडक रहती है।
ये हवा जो है भाई फिर वो विरहिणी नायिका के दुख और मतलब दुख दर्द को, पीड़ा को और ज्यादा बढ़ा देती है। उसे पिया से अलग रहकर जलने का बोध होता है और उसके हृदय में विरह की होली जलती प्रतीत होती है, यानी कि दिल जल रहा है दूर होकर, वे राख बनकर प्रिय के हृदय से लग जाना चाहती है। ठीक है, वो चाहते हैं कि मैं जल कर इस अग्नि में राख बन जाऊं तो कम से कम जब हवा मुझे उड़ा के ले जाएगी अगर किसी जगह पे जहां से मेरे प्रियतम जाएंगे, तो वो अगर मेरे ऊपर भी जाएंगे चढ़ के तो कम से कम स्पर्श तो होगा। तो इतना ज्यादा वो दुखी हैं। फिर है BARAHMASA के आधार पर पूस मास में नागमती की वह दशा, मतलब जो मतलब जो उसकी विरह दशा थी वो हमें बतानी है पूस मास में। तो पूस मास में भयंकर सर्दी पड़ती है और नागमती पूस मास शीत में थर थर कांपती है, यानी कि जो ठंड होती है पूस के महीने की उसमें वो थर थर कांपने लगती है। उसके प्रियतम बाहर हैं, वह चाहती है कि इस शीत में मतलब इस ठंड में प्रियतम उसके कलेजे से लग जाएं और मतलब बहुत वो मिस करती हैं उन्हें। लेकिन अब तो नागमती को रजाई भी हल्की प्रतीत हो रही है, इतना ज़्यादा वो दुख में है। और इस शीत ऋतु की रात में यानी कि इस ठंड जो मतलब ठंड वाली रात में वो मतलब बहुत अकेली पड़ गई है, कोई सखी सहेली भी उनके पास नहीं है, वह सिर्फ अपने प्रिय प्रिय की रट लगाई रहती हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ अपने प्रिय को याद करती रहती हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये जो मैंने आपको क्वेश्चंस बताए हैं यहीं से आपके पेपर में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट थे मैंने आपको बता दिए हैं अच्छे से। तो इसमें इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें मैं आपको और जो आपके चैप्टर्स हैं उसके भी क्वेश्चन आंसर्स बताऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को आप ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।